हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। जैसा कि आप इसके पहले वाला वीडियो देखे होंगे तो हम लोग उसमें एक से पाँच तक वाले में सिलेबस का डिटेल डिस्कशन किए थे। अभी हम लोग बात करने वाले हैं नाइन टेंथ के बारे में कि नाइन टेंथ का सिलेबस कैसा होगा। तो एक वीडियो आप देखे होंगे जिसमें हम लोग एक से पाँच तक वाले में डिस्कस किए थे, ये जो पीडीएफ उसका हम दिखा रहे हैं। अभी हम लोग नौ से दस में, तो आइए हम लोग बात करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पर भी दो पेपर होगा, एक पेपर वन होगा, एक पेपर टू होगा। पेपर वन के बारे में अगर एक से पाँच तक वाला आप देखे होंगे तो आप जाहिर सी बात समझ गए होंगे, तो ये वीडियो को थोड़ा स्किप कर लीजिए। अगर वो नहीं देखे हैं तो देख लीजिए। तो पेपर वन जो होगा सौ मार्क्स का होगा, इसमें सौ क्वेश्चंस होगा। एग्जाम कितने देर का होगा दोस्तों, तो दो आवर्स का ये एग्जाम होगा। अब आइए हम लोग इसके पैटर्न कैसा होगा, तो इसमें सौ मार्क्स में पच्चीस मार्क्स जो होगा वो इंग्लिश का होगा, ये फिक्स है। इसके बाद पचहत्तर मार्क्स के लिए बोर्ड आपको आज़ादी दिया है कि आप हिंदी का देना चाहते हैं तो हिंदी का दे लो, उर्दू का देना चाहते हैं तो उर्दू का दे लो, बंगला का देना चाहते हैं तो बंगला का दे लो। किसी एक में आपको पचहत्तर मार्क्स का एग्जाम दे लेना है। और पचहत्तर और पच्चीस मिला के कितना होता है, सौ मार्क्स। सौ मार्क्स में आपको बस तीस मार्क्स लेके आ जाना है, बस इससे इससे इसी से इसका मतलब है, इससे मेरिट ना बनेगा ना उसमें जुड़ेगा, यानी कि ये क्वालिफाइंग नेचर का है बस। यानी कि इतना नंबर आपको ला के दिखा देना है कि हाँ हम भाषा के बारे में जानकारी रखते हैं, बात खत्म, लेना देना खत्म। दूसरी बात है, सौ मार्क्स में आपका कोई भी निगेटिव नहीं है। सौ क्वेश्चंस में से सौ क्वेश्चंस आपको करके आना है, तो जाहिर सी बात है सौ क्वेश्चंस आप कीजिएगा, आप पढ़ने वाले विद्यार्थी होंगे तो तीस मार्क्स ले ही आएंगे, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो पहले पेपर में किसी को कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। पहला पेपर में दोस्तों किसी को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वो तीस मार्क्स आप अगर थोड़ा भी पढ़ने वाले विद्यार्थी होंगे तो तीस मार्क्स ले आएंगे दोस्तों, ठीक है। थोड़ा भी पढ़ने वाले विद्यार्थी होंगे दोस्तों तो तीस मार्क्स आप सौ मार्क्स में से ले आएंगे। दूसरा यहाँ फ़ायदे वाली क्या चीज़ है कि यहाँ पे कोनो निगेटिव मार्क्स नहीं है। फ़ायदे वाली क्या चीज़ है दोस्तों कि यहाँ पे कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। अब हम लोग दोस्तों पेपर टू के बारे में बात करते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है। इंपॉर्टेंट पेपर क्यों है दोस्तों, क्योंकि इसी पे क्या होना है दोस्तों, सिलेक्शन होना है। सिलेक्शन का मतलब इसी पे आपका मेरिट बनेगा कि आपका सिलेक्शन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो देखिए एक से पाँच वाला तक जो पेपर था उससे यहाँ पे बीस क्वेश्चन ज़्यादा लिया जा रहा है। यहाँ पे कितना मार्क्स का एग्जाम हो रहा है, सॉरी सॉरी नहीं नहीं इसमें नहीं है, इसमें वहाँ पे भी एक सौ बीस था, यहाँ पे भी एक सौ बीस है। सिलेबस में भी थोड़ा बस डिफ्रेंशिएट किया गया। तो अब आइए देखते हैं कि सिलेबस में ये टाइमिंग कितना होगा। तो दो आवर का एग्जाम ये भी होगा दोस्तों, ठीक है। तो पेपर वन भी दो आवर्स का होगा, पेपर टू भी दो आवर्स का होगा, लेकिन यहाँ पे बीस मार्क्स बढ़ जाएगा। अब आइए पहले सिलेबस को समझिए। तो देखिए नाइन टेंथ में क्या है, आपको टीचर बनना है कि आप इंग्लिश के टीचर बनना चाहते हैं, हिंदी के टीचर बनना चाहते हैं, साइंस के टीचर बनना चाहते हैं, मैथ के टीचर बनना चाहते हैं, सामाजिक विज्ञान के टीचर बनना चाहते हैं। तो जिस भी सब्जेक्ट के हिसाब से आपको टीचर बनना है, जो सीट की वैकेंसी आ चुकी है कि किस पोर्शन में कितने सीट है, तो आपको जिस सब्जेक्ट का टीचर बनना उसका 80 मार्क्स का एग्जाम देना होगा। उसका क्या होना चाहिए, 80 मार्क्स का आपको एग्जाम देना होगा। ये बात आप ध्यान से समझ लीजिए। हिंदी का, बांग्ला का, उर्दू का, संस्कृत का, अरबी का, फारसी का और इंग्लिश का, ये सब तो भाषा वाला पेपर हो गया, ठीक है। या फिर अगर आप साइंस का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, साइंस का टीचर बनना चाहते हैं तो साइंस का पेपर देना होगा। मैथ का एग्ज़ाम, मैथ का टीचर बनना चाहते हैं तो मैथ का देना होगा। और सामाजिक विज्ञान का बनना चाहते हैं यानी कि एसएसटी जिसको बोलते हैं, सोशल स्टडीज़, ठीक है, या सोशल साइंस जिसको बोलते हैं, तो आपको ये पेपर देना होगा। ये सारे में आपके किसी एक पेपर जो आप चुनेंगे उसमें आपको 80 क्वेश्चंस आपको एग्जाम देने होंगे। बाकी 40 मार्क्स का जो एग्जाम होगा, फिर से वही समाज अध्ययन का जो पेपर था, सामान्य अध्ययन का पेपर, उसी में होगा, लेकिन इसमें थोड़ा पेपर कट कर दिया गया। वहाँ पे 7 सेक्शन था 1 से 5 वाले में, 1 से 5 वाले में कितना सेक्शन था दोस्तों, 7 सेक्शन था। देखिए दिखाते हैं आपको, 1 2 3 4 5 6 7। लेकिन जो नाइन टेंथ में है उसमें सेक्शन कम कर दिया गया, 1 2 3 4 5 ही बस कर दिया गया है, ठीक है। रीजनिंग वाला एक हटा दिया गया है और दूसरा समान, दूसरा कौन सा हटाया गया है, समान जागरूकता, समान विज्ञान तो दिया ही है, एक रीजनिंग हटाया गया है और भूगोल पर्यावरण तो है ही, समान, समान विज्ञान हटा दिया गया है। कौन सा हटा दिया गया है, समान विज्ञान तो है ही। अच्छा, एक हटा दिया गया है सब, हाँ एक हटा दिया गया यहाँ पे, तो अभी हम बताते हैं कौन सा हटा दिया गया। सॉरी, सामाजिक विज्ञान हटा दिया गया है, यानी कि एसएसटी वाला पेपर यहाँ से एक हटा दिया गया, प्लस रीजनिंग वाला पेपर क्या कर दिया गया, हटा दिया गया, जो 1 से 5 तक में पूछ रहा था। तो यहाँ पे क्या पूछेगा दोस्तों, तो फिर से वही मैथ और समान जागरूकता, ठीक है, यानी कि जीके जीएस जो हो गया, समान विज्ञान का मतलब साइंस, हम वहाँ पे आपको बताए थे ना कि समान जागरूकता और सामाजिक विज्ञान दोनों लगभग मिलता जुलता पेपर है, दोनों में लगभग एक ही टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, तो ये वही से यहाँ पे क्या कर दिया गया, हटा दिया गया। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और भूगोल, भूगोल प्लस पर्यावरण वहाँ पे था तो पर्यावरण को यहाँ से हटा दिया गया, बस भूगोल का पेपर आपको रखा गया है, यानी कि ज्योग्राफी आपको पढ़ के जाना होगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जो 40 मार्क्स के एग्जाम होंगे, 40 मार्क्स में कितने सेक्शन रखे गए हैं देख लीजिए, 1 2 3 4 5। तो मान लीजिए ओवरऑल आप 5 है तो लगभग 8 से 10 क्वेश्चन कोई एक से, मैक्सिमम 10 क्वेश्चन कोई एक से एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो ये आपका सिलेबस का पूरा का पूरा एक डिटेल डिस्कशन हुआ। अब आइए हम लोग आगे समझते हैं।
तो थोड़ा छोटा कर देते हैं ताकि आपको सिलेबस एक साथ दिख जाए। तो यही 80 मार्क्स और 40 मार्क्स का आपको एग्ज़ाम होना है। दूसरा बात है कि अब जो यहाँ पे जो आप मार्क्स लाइएगा, यहाँ पे क्या करिएगा, जो आप मार्क्स लाइएगा उसी पे आपका क्या होगा, रिजल्ट होगा, यानी कि मेरिट जो बनेगा इसी पे बनेगा। तो सबसे पहले यहाँ 80 मार्क्स में तो आपको कमांड कर लेना है कि जो आपका कोर पेपर है जिसमें आप टीचर बनना चाहते हैं उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा महारत हासिल करना है। महारत करने का मतलब कि आपको अच्छे से टैलेंट अपना वहाँ पे दिखाना है। अब आइए हम लोग बात करते हैं कि सिलेबस क्या होगा। तो सिलेबस वहाँ नोट में लिखा है, 80 मार्क्स के लिए क्या लिखा है दोस्तों, तो माध्यमिक विद्यालयों के विषयों पाठ्यक्रम, बिहार विद्यालय समिति का जो पाठ्यक्रम है या एनसीईआरटी का जो टेंथ तक का पाठ्यक्रम है से संबंधित होंगे। इसका स्तर उम्मीदवारों की हेतु न्यूनतम आहारता के आलोक में होगा। तो न्यूनतम आहारता ग्रेजुएशन प्लस बीएड है, तो ग्रेजुएशन प्लस बीएड का तो क्वेश्चन रहेगा नहीं। तो फिर से आपको क्या करना है, जो टेंथ तक का क्वेश्चन होता है ज़्यादा से ज़्यादा लूसेंट तो आपको यहाँ पे करना ही करना है, ठीक है, इस वाले पेपर के लिए चालीस मार्क्स के लिए, ठीक है। और बाकी ये जो अस्सी मार्क्स का पेपर है वो हम यही बताएंगे आपको कि मैथ्स में कम से कम ट्वेल्थ का भी कुछ बेसिक्स मैथ आपको देख लेना है। साइंस में तो बहुत ज़्यादा नहीं देखना है क्योंकि लूसेंट में ये इलेवन ट्वेल्थ तक का कवर होता है। मैथ्स में आपको जो मैथ करने वाले होंगे वो ट्वेल्थ तक का देख लेंगे, और भाषा तो जो लोग भाषा पढ़ते होंगे तो उनको अपना ज़्यादा पता होगा, ठीक है। तो मैथ वाला क्योंकि पिछले बार जब स्टेट का एग्ज़ाम हुआ हो था तो सबको पता होगा जो टेंथ तक के टेंथ नाइन टेंथ के लिए भी स्टेट दिए थे, तो इनके लिए क्या करा था, ट्वेल्थ से भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछ दिया गया था, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि हमको अपना पोर्शन क्या करना है, मैथमेटिक्स का थोड़ा मजबूत करना होना है, जैसे अलजेब्रा, कैलकुलस, ये सब प्रोबेबिलिटी, ये सब का जो बेसिक क्वेश्चंस होता है ट्वेल्थ में वो भी आपको देख लेना होगा, ठीक है। तो ये अस्सी मार्क्स के लिए हो गया। और जो चालीस मार्क्स के लिए है वो चालीस मार्क्स के लिए फिर से वही है, चालीस मार्क्स के लिए नीचे हम लिख के रखे हैं, चालीस मार्क्स के लिए समान अध्ययन पत्र होंगे, ये तो हम आपको बता ही चुके हैं, जिसके प्रश्न माध्यमिक विद्यालय के पाठ्यक्रम के संबंधित होंगे, लेकिन इसका स्तर उम्मीदवार हेतु निर्धारित न्यूनतम आहारता, फिर से यही हो गया। तो इससे आपको मतलब नहीं, आप लूसेंट जो भी सिलेबस लिखा वो लूसेंट को आप पढ़ लीजिए, जब तक जब आप लूसेंट को पढ़ लीजिएगा तो आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। तो ये पूरा का पूरा हमारा डिस्कशन था। ये डिस्कशन आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर से कीजिएगा। इसके बाद हम इलेवन ट्वेल्थ का भी आपको डिस्कशन बताएंगे कि क्या आपको करना है और क्या नहीं करना है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप मतलब कि एग्ज़ाम्स देना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, उसके मतलब नब्ज़ बोलते हैं सिलेबस को, उसके नब्ज़ को आपको पकड़ना होगा। तो जब एक बार आप उसके नब्ज़ को पकड़ लीजिएगा तब आप खुद ब खुद उसके टैलेंट में आ जाइएगा, यानी कि उसके वो आप एग्ज़ाम फिर आसानी से आप क्या कर सकते हैं, दे सकते हैं।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये सिलेबस का डिस्कशन कैसा लगा, और फिर अगले वीडियो में हम इलेवन ट्वेल्थ वाला भी आपके साथ एक वीडियो लेके आएंगे जिसमें इलेवन ट्वेल्थ का डिस्कशन करेंगे। वो भी सिलेबस जो है लगभग नाइन टेन से मिलता जुलता ही है, नाइन टेन से ज़्यादा नहीं है। तो चलिए इसी बातों के साथ ये वीडियो को हम अंत करते हैं, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।